नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि FUSES 150 टाबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, FUSES 150 टाबलेट को कैसे लेना चाहिए, और FUSES टाबलेट की वज़र से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिसकस करेंगे कि FUSES टाबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए, FUSES टाबलेट एक एंटी फंडल दवा है, FUSES टाबलेट का उप्योग फंडल इंफेक्शन और यीस्ट इंफेक्शन होने पर किया जाता है, FUSES टाबलेट का उप्योग मुख्य रूप से महिलाओं की वजाइना में फंडल इंफेक्शन होने पर किया जाता है, महिलाओं की वजाइना में फंडल इंफेक्शन होने पर वजाइना में जलन होना, खुजली होना, दर्ध होना, वजाइना के बाहर की तवचा का लाल होना, वजाइना में सूजन होना और वजाइना से सफेद रंग का डिस्चार्ज होना आदी लक्षर महिलाओं की वजाइ इंफेक्शन होने पर त्वचा में लाल धब्बे, दाद, खाज, खुजली और त्वचा में जख्म आदी लक्षन दिखाई देने लगते हैं। फंदल इंफेक्शन नाखुनों मुह और जांगु में भी हो सकता है। फंदल इंफेक्शन शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है। के अलावा फ्यूसीस टाबलेट की वजह से कुछ पसेंट व्यक्तियों में जोडों में दर्द होना, हैर फॉल, लिवर में सूजन होना और त्वचा पर रैशेज भी हो सकते हैं। ज्यादा लंबे समय तक फ्यूसीस टाबलेट को लेने से लिवर डैमेज भी हो सकता है। अब हम डिसकस करेंगे की फ्यूसीस टाबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। फ्यूसीस टाबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। महिलाओं की वजाइना में फंगल इंफेक्शन को ठीक करने के लिए Dr. Fuses 150 mg टैबलेट को सब्ता में केवल एक बार ही लेने की सलाह देते हैं। वचा पर फंगल इंफेक्शन होने पर Fuses टैबलेट की डोज इससे अधिक हो सकती है। Fuses टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है। इसलिए आपको Fuses टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि Fuses टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। अगर आपको किड्नी या लिवर की कोई समस्या है, तो आपको इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए। क्योंकि Fuses टैबलेट किड्नी और लिवर की समस्याओं को ज्यादा गंभीर बना सकती है। प्रेग्मेंट महिलाओं के लिए Fuses टैबलेट का सेवन करना सुरक्षत वर रेक्मेंडेड नहीं है। अभी इसके बारे में परियाप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि Fuses टैबलेट स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुचाती है या नहीं। इसलिए ज्यादा तर डॉक्तर स्तनपान करा रही महिलाओं को Fuses टैबलेट को न लेने की ही सलाह देते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Fuses टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।